आज हम चर्चा करेंगे कुंडली देखते कैसे हैं। तो ये कुंडली देखने के लिए ना कुछ नियम है, पहले हम उनको समझ लेते हैं, फिर हम चर्चा करेंगे कुंडली को कैसे विश्लेषण करना है। तो देखिए, सबसे पहले आपको भाव तो पता है कि कौन से भाव से अपन क्या देखते हैं, पर आज हम कुंडली के जो नियम है कि कौन सा भाव शुभ होता है, कौन सा अशुभ होता है, उन टॉपिक्स पे चर्चा करेंगे और कुंडली विश्लेषण करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जो तीन भाव होते हैं, पहला, पांचवा और नौवां, इसे हम त्रिकोण बोलते हैं। त्रिकोण क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये इस फॉर्म में होता है, ये एक ट्रायंगल फॉर्म में होता है, त्रिकोण के फॉर्म में होता है, इसलिए हम इसे त्रिकोण भाव बोलते हैं। मतलब बोलते हैं यहाँ पर जो भी ग्रह बैठे होंगे वो, या जो भी राशि होगी वो सदैव ही शुभ से ज्यादा फल देगी। उसके बाद आता है केंद्र। आपने कभी सुना होगा केंद्राधिपति योग बना है या कोई ग्रह केंद्र में बैठा है। तो बेसिकली केंद्र क्या होता है? तो देखिए, ये हो गया अपना सबसे पहले त्रिकोण। देन अब हम बात करेंगे केंद्र की। तो केंद्र में आता है पहला, चौथा, सातवां और दसवां भाव, ये केंद्र भाव कहलाते हैं। मतलब पहला, पांचवा, नौवां त्रिकोण और पहला, चौथा, सातवां और दसवां भाव केंद्र भाव कहलाता है। केंद्र भाव भी शुभ भाव में से एक है। कहते हैं कि इन भावों में भी यदि कोई ग्रह बैठ जाए और उनका संबंध यदि त्रिकोण से हो जाए, कहने का मतलब कि केंद्र का संबंध यदि त्रिकोण से हो जाए तो वो राजयोग का निर्माण कर लेते हैं या वो बहुत शुभाशुभ हो जाते हैं। ऐसे ग्रह सदैव ही अच्छा फल देना शुरू कर देते हैं, भले ही वो ग्रह क्रूर हो, अशुभ हो, पाप ग्रह हो, पर वो अच्छा फल देना शुरू कर देते हैं। तो ये कहलाता है केंद्र। अब हम बात करेंगे अशुभ भावों के बारे में। तो देखिए, तीसरा और जो छठवां भाव है ये बेसिकली अशुभ भाव कहलाते हैं। अशुभ भाव कैसे होते हैं? देखिए, ये पराक्रम को दर्शाता है, मतलब मेहनत को दर्शा रहा है, और वहीं पर जो छठवां भाव है ये रोग को दर्शाता है, मुकदमेबाजी को दर्शाता है। तो बेसिकली इसको अशुभ भाव में अपन मानते हैं। पर जरूरी नहीं कि यहाँ पर बैठा ग्रह हमेशा अशुभ ही फल दे। यहाँ पर यदि मंगल बैठ जाए तो वो बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसे बोलते हैं कि यदि कुंडली के छठवें भाव में मंगल हो जाए या मंगल बैठ जाए तो ऐसे व्यक्तियों के शत्रु होते तो हैं पर वो उनका कुछ कर नहीं पाते हैं, ऐसे व्यक्तियों का शत्रु नाश हो जाता है। यदि तीसरे भाव में मंगल बैठ जाए तो ऐसा व्यक्ति को दुनिया का ऐसा कोई काम नहीं जो कर नहीं सकता है। तो ऐसा नहीं है कि दुख भाव में हमेशा दुख ही मिलेगा। अब अपन बात करेंगे कष्ट भाव के बारे में। तो देखिए, छठवां, आठवां और जो बारहवां भाव होता है ये बेसिकली कष्ट भाव होता है। अब कष्ट भाव क्यों होता है अपन उस पर भी चर्चा करते हैं। देखिए, छठवां भाव मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, रोग को रिप्रेजेंट करता है। तो रोग हो गए तो ये रोग भी आपको कष्ट देगा। फिर आठवां जो भाव है, आठवां भाव बेसिकली दर्शाता है आपकी मृत्यु को, आपके असाध्य रोगों को। असाध्य मतलब जो रोग ठीक नहीं हो सकते, असाध्य रोग, उनको हम आठवें भाव से देखते हैं, तो ये भी कष्टकारी है। और जो बारहवां भाव है ये बेसिकली अस्पतालों के चक्कर हो गए, अस्पतालों में भर्ती, दवाइयाँ, इन सब चीज़ों में खर्चे हो रहे हैं, परेशानी हो रही है, कष्ट हो रहा है। तो इसलिए इन तीन भावों को कष्ट भाव कहते हैं। जो ये वाला भाव है इसे हम लाभ भाव कहते हैं, ग्यारहवें भाव को जो मैं आपको ऑलरेडी पहले भी बता चुका हूं। और यदि हम मारक भाव की बात करें, कुंडली में दो भाव ऐसे भी हैं जो मारक होते हैं, एक दूसरा और सातवां।
तो ये दो भाव मारक भाव कहलाते हैं। अब कुंडली में जब ग्रह बैठेंगे तो उनकी पोजीशन के हिसाब से अपन समझेंगे वो कैसा फल देते हैं। देखिए, इसको आप एक बेसिक नियम से समझ लीजिए। यदि कोई केंद्र का स्वामी त्रिकोण में बैठ जाए, अब केंद्र का स्वामी त्रिकोण में कैसे बैठेगा, मैं आपको एक एग्जाम्पल के समझाता हूं। मान लीजिए यहां पर एक ही अंक लिखा है फॉर एग्जाम्पल, तो पहली राशि हो गई मेष, स्वामी हो गए मंगल, तो इसके स्वामी हो गए मंगल, और मंगल जाके मान लीजिए इस भाव में बैठ गए, तो ये शुभाशुभ माना जाएगा। वहीं पर एक और अपन एग्जाम्पल ले लेते हैं कि पहले भाव में जो ये वाला भाव है वहां पर लिखा है पांच अंक फॉर एग्जाम्पल, तो पांचवी राशि कौन सी हो गई, पांचवी राशि से हो गई स्वामी हो गए सूर्य, और सूर्य जाके बैठ गए इस वाले भाव में, भाग्य भाव में, जिसे हम त्रिकोण का भाव कहते हैं। तो लग्न का स्वामी भाग्य के भाव में बैठ गया, त्रिकोण के भाव में बैठ गया है, तो ऐसे व्यक्तियों का जो जीवन होगा वो कहीं ना कहीं राजा के समान होगा, उसका भाग्य हमेशा ही साथ देगा। यदि पंचम भाव में बैठ गया तो पंचम भाव ज्ञान का है, बुद्धि का है, ऐसा व्यक्ति अपने ज्ञान से, अपनी बुद्धि से सभी लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर लेगा। कहीं ना कहीं भी पहुंच जाए वो अपने ज्ञान से, अपने आध्यात्म से जो उसको अचीवमेंट चाहिए है वो उसको मिल जाएंगे, क्योंकि शरीर भाव का, तन भाव का संबंध ज्ञान भाव से हो गया, तन भाव का संबंध भाग्य भाव से हो गया है। तो बेसिकली त्रिकोण का ये महत्व है। ऐसे ही सेम कंडीशन केंद्र भाव पे भी लगती है कि मान लीजिए कोई पंचम भाव का स्वामी फॉर एग्जाम्पल आपके केंद्र में बैठ गया है, मान लो यहाँ पे पांच लिखा और यहाँ पे सूर्य बैठ गए हैं, तो ज्ञान भाव का स्वामी आपके चतुर्थ भाव में, सुख भाव में बैठ गया है, तो आप ज्ञान से क्या कर अर्जित करेंगे, सुख अर्जित करेंगे। वहीं पर मान लीजिए यहां पर नौ अंक लिखा है, तो नौवीं राशि हो गई आपकी धनु और स्वामी हो गए गुरु, तो गुरु आपके मान लीजिए इस वाले भाव में बैठ गए। अब ये वाला भाव कौन सा है, आपका कर्म का स्थान है, तो कर्म के स्थान पर भाग्य का स्वामी कर्म के स्थान पर बैठ गया है, तो बेसिकली ऐसे व्यक्तियों का जो काम होगा वो भाग्य के भरोसे बहुत हो जाएगा। मान लीजिए वो काम अपना हंड्रेड में से फिफ्टी परसेंट कर रहा है, फिफ्टी परसेंट उसका भाग्य साथ दे देगा। तो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट समझाने के लिए आप कुंडली देखेंगे तो धीरे-धीरे बहुत चीजें क्लियर हो जाएंगी और बहुत बेसिक डाउट्स हैं, ऐसे कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि आप सोचें कि आगे चल के मेरे को समझ में नहीं आएगा, फिर ये योग होते हैं, वो वो सब चीजें बात की बात है। आप बेसिक कुंडली जैसे ही आपके हाथ में आती है और आपको जो उसकी बेसिक चीजें होती हैं कि भाई इसका कुंडली में लग्न कैसी है, इसकी राशि कैसी है, इसके योग कैसे चल रहे हैं, इसकी जो आने वाला समय है वो कैसा है, उस पे इन सब चीजों का महत्वपूर्ण योगदान है। और दूसरा ये कहलाता है मारक भाव, और सातवां भी मारक भाव कहलाता है। सातवां जो भाव होता है वो जीवन साथी को रिप्रेजेंट करता है। अब सातवां जो भाव है जीवन साथी के साथ साथ क्या है, पार्टनरशिप को। अब मान लीजिए आप किसी से पार्टनरशिप कर रहे हैं और धोखा मिल गया तो सप्तम भाव कहीं ना कहीं इंपैक्टेड है। देखिए राहु और केतु एक ऐसे ग्रह हैं जो छाया ग्रह हैं, वो डिपेंड करता है कि किस ग्रह के साथ बैठे हैं और कैसी उन पर दृष्टि डाल रहे हैं, किस तरीके से उन पर प्रभाव डाल रहे हैं, जो उसको मॉडिफाई कर रहे हैं। अब यहां पर राहु हमेशा शुभ फल देगा। यहाँ पर राहु, ये दुख भाव है जबकि यहाँ पर राहु शुभ फल देगा। यहाँ पर शनि, यहाँ पर शनि बैठ जाए तो ऐसे व्यक्तियों की आयु में बहुत वृद्धि कर देते हैं। ऐसे व्यक्तियों के लिए शनि यहाँ पर बहुत शुभ फल देते हैं। शनि इस भाव में भी, बारहवें भाव में भी शनि कारक माने जाते हैं, बहुत शुभ फल देते हैं। तो बेसिकली जरूरी नहीं है कि जो दुख भाव है, कष्ट भाव है, उनमें ग्रह हमेशा ही खराब फल दे, डिपेंड करता है कि वो किस स्थिति में है और किस पोजीशन पे है। तो अपन इसको ऐसे समझते हैं। अब जैसे मान लीजिए धन भाव का स्वामी, अब धन भाव का अपन को कैसे समझना है, मान लीजिए यहाँ पर दो अंक लिखा है, आपको मैं बिल्कुल इजी लैंग्वेज में समझा दूंगा, आपको बिल्कुल डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ये धन भाव है और ये लाभ भाव है। तो धन भाव का स्वामी, अब यहाँ पे दो अंक लिखा है तो दूसरी राशि हो गई वृष और स्वामी हो गया शुक्र। तो यहाँ इसके स्वामी हो गए कौन? शुक्र। धन भाव के स्वामी शुक्र यदि लाभ भाव में बैठ जाए, मतलब धन का जो आगमन है वो लाभ से हो रहा है, तो ऐसे व्यक्तियों को धन से संबंधित कभी कमी होगी ही नहीं। क्यों? क्योंकि उनका धन भाव का जो संबंध है वो लाभ भाव से हो गया, प्रॉफिट से हो गया। तो कुंडली में बेसिकली योग जो बनते हैं वो ऐसे ही बनते हैं। अब मान लीजिए चतुर्थ भाव का संबंध दसम भाव से हो जाए, अब दसम भाव से कैसा होगा, राशि परिवर्तन हो गई, चार अंक पर ये चंद्र की राशि है, कर्क राशि है, चंद्र की राशि है और ये शनि की राशि है। यहाँ पर चंद्र बैठ गए और यहाँ पर शनि बैठ गए, तो यहाँ पर शनि है और यहाँ पर चंद्र है, तो राशि परिवर्तन हो गया। अब राशि परिवर्तन हो गया तो सुख का संबंध आपके कर्म से हो गया और कर्म का संबंध आपके सुख से हो गया। तो कहने का मतलब कि आप काम करोगे तो आपको सुख मिलेगा और सुख मिलेगा तभी आप काम करोगे। एक दूसरे के मतलब पैरेलल चल रही हैं ये दोनों चीजें। तो कुंडली में जो बेसिकली योग देखे जाते हैं वो ऐसे ही देखे जाते हैं कि कौन से भाव का स्वामी किस भाव में बैठा है और कैसा फल दे रहा है। अब हम चर्चा करेंगे उच्च और नीच के ग्रहों के बारे में। देखिए होते क्या है उच्च और नीच के ग्रह। तो यदि कोई ग्रह अष्टम भाव में, कष्ट भाव में बैठ जाए पर वो उच्च का हो जाए, तो ऐसा नहीं है कि वो कष्ट को बढ़ा देगा, वो इस भाव के कष्टों को कम कर देगा। तो कहने का मतलब कि कोई यदि ग्रह उच्च का हो जाए तो वो सदैव ही उस भाव के कार्य तत्वों को बढ़ाता है, अच्छा करता है, अच्छे भाव तक, अच्छे कार्य तत्वों को, और यदि बुरे कार्य तत्व तो उनको कम करेगा। कैसे, मैं इसको समझाता हूं। मान लीजिए यहां पर इसको अपन धन भाव, मतलब जो गुप्त धन है उसको भी देखते हैं अपन अष्टम भाव से, और रोग को भी देखते हैं। अब मान लीजिए यहां पर फॉर एग्जाम्पल यहां पर शनि उच्च के हो जाए, शनि की बात कर लेते हैं, शनि उच्च के हो गए हैं, तो शनि उच्च के हो गए हैं तो ऐसे व्यक्तियों को गुप्त धन में बढ़ोतरी करेंगे और रोगों में कमी करेंगे। तो मतलब यदि कोई ग्रह यहां पर उच्च का हो जाए किसी भी भाव में, इस भाव की बात नहीं करो, किसी भी भाव में, तो वो उस भाव की बढ़ोतरी करेंगे और जो उसकी कमी है उनको कम कर देंगे। अब इसके अपोजिट अपन ऐसा समझ लें कि यहां पर गुरु बैठे हैं, और गुरु यहाँ पर दस अंक पर बैठे हैं, मतलब मकर राशि में बैठे हैं, जो उनकी गुरु की नीच की राशि है। तो गुरु क्या करेंगे, अब ये भाव है सुख का, ये भाव है संपत्ति का, तो यहाँ पर संपत्ति का, तो यहाँ पर गुरु बैठ गए हैं तो क्या करेंगे बेसिकली, यहाँ पर इस भाव में उनके सुखों को कमी करेंगे, उनकी संपत्ति को कम करेंगे। ऐसे व्यक्तियों के पास हो सकता है गाड़ी नहीं हो, अच्छा घर नहीं हो, घर है तो बहुत एकदम लग्जरियस नहीं है, आध्यात्म में कमी करेंगे। पर जो इस चीजों, इस भाव की खराब चीजें हैं, हो सकता है उनको बढ़ाएं, जैसे लड़ाई झगड़ा करने लगे, ऐसा व्यक्ति फालतू का अनावश्यक पैसा खर्चा करने लगे, तो उन चीजों को बढ़ा देंगे। तो बेसिकली उच्च और नीच के ग्रह ये होते हैं। अब अपन इनको देखते कैसे, अपन उस पर चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले देखने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको ये सारणी में एक और सात डिजिट याद रखना है। सिंपल सा, सिंपल सा सूत्र है, पहले से सातवां। ये बस आप ध्यान रखिए, आप कोई भी उच्च और ग्रह, उच्च और नीच के ग्रह को निकाल सकते हैं। वो कैसे निकालना है मैं बताता हूं। देखिए सबसे पहले अपन इस, इसमें एक राशि ले लेते हैं, आप कोई भी ले सकते हो, जरूरी नहीं यहाँ एक लेना है, आप यहाँ पर पांच ले सकते हो, पर मैं एक से समझा रहा था इसलिए पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो तीन चार, कैसे भी ले सकते हैं आप उच्च और नीच के ग्रह निकालने के लिए। बस ये एक फॉर्मूला है, मैं आपको समझा रहा हूं। अब मान लीजिए अपन चार अंक से लेते हैं, तो जो चौथी राशि है, चौथी राशि कौन सी है? चौथी राशि है कर्क राशि। तो कर्क राशि में गुरु हमेशा उच्च का फल देते हैं। ये आपको याद करना, मैं आपको कंसिस्टेंटली बता दूंगा, अभी समझाने के लिए समझा रहा हूं। चौथी राशि में गुरु उच्च का फल देते हैं, तो यहां से जो सातवीं राशि होगी वहां पर गुरु नीच का फल देंगे। यहां से सातवीं राशि कौन सी है? तो एक दो तीन चार पांच छह सात, दसवीं राशि में गुरु नीच का फल देंगे। यहां पर ये नीच का फल देंगे, यहां पर गुरु उच्च का फल देंगे। फॉर एग्जाम्पल ये पहली राशि है, इसमें सूर्य उच्च का फल देंगे, सूर्य यहां पर उच्च का फल देंगे, तो यहां से जो सातवीं राशि होगी वहां पर सूर्य नीच का फल देंगे। जैसे एक दो तीन चार पांच छह सात, इस राशि में जो सूर्य हैं यदि बैठ जाए सातवें अंक पे तो वो नीच का फल देंगे। जैसे चंद्र की बात करें तो चंद्र दूसरी राशि में उच्च के हो जाते हैं, यहां पर चंद्र उच्च के हो जाते हैं, तो नीच के कैसे होंगे? एक दो तीन चार पांच छह सात, चंद्र इस राशि में मतलब आठवीं राशि में नीच के हो जाएंगे। ये बेसिकली आपको इतना समझना है कि हर ग्रह अपने से जो सातवीं राशि होती है उसमें वो नीच का हो जाता है यदि उस राशि में वो उच्च का है। अब यहां पर अपन को और भी जो ग्रह हैं उनकी पहले बात कर लेते हैं, फिर समझते हैं कि किसको कैसे निकालना है। अब मान लीजिए अपन यहाँ पर बुध की बात करें तो बुध छह अपनी स्वयं की राशि में उच्च के होते हैं, यहाँ पर उच्च के हो जाते हैं, तो यहाँ से एक दो तीन चार पांच छह सात इस राशि में बुध नीच के हो जाएंगे।
यहाँ पर मतलब बुध यदि मीन राशि में, मीन राशि में बैठ जाएंगे तो बुध नीच के हो जाएंगे। वहीं पर यदि हम बात करें शुक्र की, तो शुक्र मीन राशि में यहाँ पर शुक्र उच्च के होते हैं। जैसे बुध जहां पे नीच के हो रहे हैं वहां पर शुक्र उच्च के होते हैं, और यहां से जो सातवीं राशि है मतलब जो बुध की राशि है उसमें शुक्र नीच के हो जाएंगे। ये अंक आप कैसे भी कहीं से कोई से भी उठा सकते हो। मैंने एक पांच इसलिए लिख दिया कि समझाने के लिए, यहां पर आप एक लिख सकते हो, दो लिख सकते हो। आपको बस सेवेंथ का कॉन्सेप्ट याद रखना है कि हर सातवीं राशि में ग्रह नीच का हो जाता है जिसमें उच्च का है। तो सिंपल सा है, पहली राशि में सूर्य उच्च के हो जाएंगे तो सात सातवीं राशि में सूर्य नीच के हो जाएंगे। ऐसे दूसरी राशि में चंद्र उच्च के हो जाएंगे। दूसरी राशि कौन सी हो गई? वृष राशि हो गई। ऐसे चौथी राशि में गुरु उच्च के हो जाएंगे। बारहवीं राशि में शुक्र उच्च के हो जाएंगे। तो बेसिकली यही कॉन्सेप्ट है। यदि हम बुध की बात करें तो बुध की छठवीं राशि में अपनी स्वयं की राशि में उच्च के हो जाएंगे। हम शनि की बात और कर रहे हैं, वो रह गए हैं। तो देखिए शनि सातवीं राशि में उच्च के होते हैं, जिसमें सूर्य नीच का होता है उसमें शनि उच्च के होते हैं। तो शनि से जो जिसमें सूर्य उच्च का होंगे उसमें शनि कैसे होंगे? नीच के होंगे। अब ऐसा क्यों, मैं वो भी बता देता हूं। मतलब आप सिंपल से समझ लीजिए कि शनि सातवीं राशि में उच्च के होंगे और सातवीं से जो सात है मतलब एक दो तीन चार पांच छह सात पहली राशि, उसमें शनि नीच के रहेंगे। बेसिकली अपने सभी ग्रहों की बात कर लिए कि कौन सी राशि में कौन सा ग्रह उच्च का होता है। तो आपको सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आप ऐसे लिख लीजिए सूर्य एक राशि में, चंद्र दो राशि में, बुध छठवीं राशि में, गुरु चौथी राशि में उच्च के होते हैं और शनि सातवीं राशि में उच्च के होते हैं। तो ये आपको बहुत कंसिस्टेंटली याद हो जाएगा। आप अपनी कुंडली में भी देख सकते हैं कौन सा ग्रह उच्च का है कौन सा नहीं है। यदि वो उच्च का ग्रह है तो वो सदैव ही अच्छा फल देगा, चाहे कुछ भी हो जाए, हमेशा ही अच्छा फल देगा। कैसी भी दृष्टि हो, कैसी भी युति हो, यदि कोई ग्रह उच्च का बैठ जाए तो वो अच्छा फल देता है। डिपेंड करता है कि उसके साथ ग्रह कौन सा बैठा है, पर उसके फलों में कोई गिरावट नहीं आएगी, उसके भाव के, उसकी राशि के कारक तत्वों को वो बढ़ोतरी ही करेगा। देखिए अभी हमने उच्च और नीच के ग्रहों के बारे में बात करी थी। अब ऐसे जो भाव जिसमें जो भी ग्रह बैठ जाए वो हमेशा अच्छा ही फल देता है, उस बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए कुछ ग्रह ऐसे होते हैं वो सदैव ही किसी ना किसी भाव में अच्छा फल देते हैं। तो जैसे सूर्यदेव की बात करें तो सूर्यदेव यदि कुंडली के पहले भाव में बैठे हैं या कुंडली के नवम भाव में अर्थात भाग्य भाव में बैठे हैं तो यहाँ पर सूर्यदेव सदैव ही अच्छा फल देंगे, चाहे यहाँ पर कोई भी राशि हो या कोई भी ग्रह बैठे हो। सूर्यदेव यदि प्रथम भाव में नवम भाव में बैठे हो तो सदैव ही अच्छा फल देंगे। अब हम यदि बात करें चंद्र की, तो चंद्र माता के घर में और सुख के घर में, जो चतुर्थ भाव होता है ये माता का घर कहलाता है, सुख का घर कहलाता है। यहाँ पर चंद्र सदैव ही अच्छा फल देंगे। अब देखिए यहाँ पर हो सकता है कुंडली में आपके छह अंक लिखा हो, सात लिखा हो, आठ लिखा हो, कुछ भी लिखा हो। इंपॉर्टेंट है कि चंद्र चौथे भाव की अपन बात कर रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट है चंद्र चौथे भाव में यदि बैठे हैं तो सदैव भी अच्छा फल देंगे, अंक कोई भी लिखा हो। यदि हम मंगल की बात करें तो मंगल इस भाव में, ये क्योंकि पराक्रम का भाव है, साथ ही ये छठवां भाव जो है वो बेसिकली आपके शत्रुओं का है। अब यहाँ पर अच्छा फल कैसे दिख गया, अपन एक बार उस पर भी चर्चा कर लेते हैं। तीसरा भाव पराक्रम पे का है और छठवां भाव आपके शत्रु का है। तो शत्रु भाव में मंगल बैठ गया। अब मंगल बेसिकली सेनापति है, क्रूर ग्रह है, गर्मी को रिप्रेजेंट करता है, गुस्से को रिप्रेजेंट करता है। तो शत्रु भाव में मंगल बैठ गया तो ऐसे व्यक्तियों के शत्रु तो होंगे, पर वो उसका कुछ कर नहीं पाएंगे, क्योंकि मंगल कहीं ना कहीं अपना एग्रेशन, अपनी शक्ति वहां पर दिखाएगा और उनको आगे नहीं बढ़ने देगा। यदि अब मंगल के बाद हम बुध की बात करें तो बुध दसम भाव में, अब दसम भाव में बुध शुभ फल क्यों देंगे? देखिए, बुध रिप्रेजेंट करते हैं वाणी को, बुध रिप्रेजेंट करते हैं बुद्धि को और बिजनेस को भी। दसम जो भाव है वो कर्म भाव है, कर्म स्थान है, राजयोग भाव है। यहां पर यदि बुध बैठ जाए तो व्यक्ति की वाणी बहुत मधुर हो जाएगी, व्यक्ति का जो स्वभाव है बहुत चंचल हो जाएगा, ज्ञान बहुत होगा, बुद्धि बहुत होगी, उस व्यक्ति की बुद्धि बहुत तेज होगी। तो यहाँ पर जो बुध बैठे हैं बेसिकली ऐसे व्यक्तियों की जीवन में बहुत अच्छा प्रभाव डालते हैं, ऐसे व्यक्तियों को राजयोग दिलाते हैं, ऐसे व्यक्तियों को बिजनेस में बहुत उन्नति दिलाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर बैठे बुध व्यक्ति की जो भाषा शैली है, वाणी है, उसको भी बहुत मधुर करते हैं। बुध के बाद हम बात करें गुरु की, तो गुरु दूसरे भाव में और पंचम भाव में बहुत शुभ फल देते हैं। अब जो दूसरा भाव है वो आपका धन भाव है और जो पंचम भाव है वो आपका ज्ञान का है। ज्ञान के भाव में गुरु बैठ जाए और गुरु ज्ञान के ही स्वामी हैं तो वो सदैव ही अच्छा फल देंगे। यहाँ पर यदि गुरु बैठ जाए तो ऐसा व्यक्ति अपने ज्ञान से कहीं भी चला जाए, किसी को भी आकर्षित कर सकता है, किसी को भी अपनी ओर खींच सकता है। और साथ ही साथ यहाँ पर बैठा गुरु इतना इंटेलिजेंट व्यक्ति होगा, इतना ज्ञानी व्यक्ति होगा कि कोई भी उससे मिलेगा ना तो वो अपना प्रभाव छोड़ ही देगा। कहने का मतलब ये है। अब हम बात करें शुक्र की, तो शुक्र बेसिकली सप्तम भाव पे शुभ फल देते हैं। अब सप्तम भाव में शुक्र क्यों शुभ फल देते हैं उस पर भी चर्चा करते हैं। देखिए, शुक्र जो ग्रह हैं वो बेसिकली लग्जरी को रिप्रेजेंट करते हैं, शादी विवाह काम वासना को रिप्रेजेंट करते हैं। और जो सप्तम भाव है वो भी शादी विवाह और रिलेशंस का हाउस कहलाता है। तो शुक्र से ही जो शब्द निकला है शुक्राणु, वो शुक्राचार्य से निकला है, जो दानवों के गुरु हैं। तो यहाँ पर शुक्र यदि बैठ जाएं तो ऐसे व्यक्तियों को का जो पार्टनर होता है, चाहे वो लड़का हो लड़का हो, उसके बाद उसके भाग्य में उन्नति मिल जाती है। पार्टनर के नाम से कोई भी काम करेगा उसको उन्नति मिलेगी। तो यहाँ पर शुक्र बहुत अच्छा फल देते हैं और लग्जरी भी देंगे, काम वासना भी देंगे, रिलेशनशिप को भी मजबूत करते हैं। यदि हम शनि की बात करें तो शनि अष्टम भाव में, दसम भाव में और द्वादश भाव में, अर्थात कहने का मतलब कि आठवें भाव में जिसे हम रोग मृत्यु कष्ट का भाव कहते हैं, दसम भाव कर्म का भाव है और बारहवां भाव जिसे हम व्यय का भाव बोलते हैं। शनि यहाँ पर सदैव ही अच्छा फल देंगे, भले वो कैसी भी स्थिति में बैठे हो। इनफैक्ट शनि यदि यहाँ पर अपनी ही राशि में बैठ जाए तो वो विपरीत राजयोग भी बना देता है। विपरीत राजयोग भी बहुत अच्छा ही राजयोग माना जाता है। यदि शनि या कोई भी क्रूर ग्रह छठवें, आठवें, बारहवें भाव में स्वराशि हो जाए तो वो एक राजयोग निर्मित कर देते हैं। फिर यदि हम बात करें ग्यारहवें भाव की, तो ग्यारहवां भाव एक ऐसा भाव है जहां पर कोई भी ग्रह बैठ जाए, दुनिया का कोई भी ग्रह बैठ जाए, वो सदैव ही अच्छा फल देगा।
आपने सुना होगा कि रावण ने जब उनका बच्चा पैदा होने वाला था इंद्रजीत, तो उसने कोशिश करी थी कि सारे ग्रह ग्यारहवें भाव में आ जाएं। तो उससे क्या होता है कि जो वो बच्चा पैदा होने वाला होता है ना, वो उसकी आयु बढ़ जाएगी, ज्ञान बढ़ जाएगा, लाभ भाव में सारे ग्रह अच्छा फल देंगे, इनसे संबंध हो जाए। पर शनि की जो ढाई चाल है, तो शनि ने अपनी ढाई चाल बढ़ाकर भाव को चेंज कर दिया था। तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति को ज्ञान तो था, अध्यात्म भी था, पर आयु में कमी कर दी थी। तो शनि को वो उठा लाए थे, अपने घर पे ले आए थे और बांध दिया था। तो ऐसी माइथोलॉजी कहानियां हैं, तो बेसिकली वो इसी को रिप्रेजेंट करती है कि ग्यारहवें भाव में यदि कोई भी ग्रह बैठ जाए या सारे ग्रहों का संबंध हो जाए तो वो लाभ ही देंगे। और मैंने जैसे पहले ही बताया है कि दसवें सॉरी ग्यारहवें और दूसरे दूसरे भाव का संबंध हो जाए तो ऐसे व्यक्तियों को लक्ष्मी नारायण योग भी बन जाता है। कहने का मतलब कि ऐसा व्यक्ति कहीं भी चला जाए, पैसे से संबंधित उसको समस्याएं नहीं होती हैं। अब अपन ने देखिए केंद्र के बारे में बात कर ली, भाव के बारे में बात कर ली, उच्च नीच ग्रहों के बारे में बात कर ली, कौन से भाव में कौन सा ग्रह शुभ देता है, अशुभ फल देता है, उस पर बात चर्चा कर ली। अब हम बात करेंगे महादशा के बारे में। देखिए बेसिकली महादशाएं होती क्या हैं। देखिए मान लीजिए किसी व्यक्ति की कुंडली में शनि इस भाव में बैठे हैं और ये भाव है पहला भाव और यहाँ पे दस अंक लिखा है फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पर शनि बैठे हैं और उस व्यक्ति की शनि की महादशा शुरू हो गई है। आपने जैसे शनि के साढ़े सात ही होता है, ढैया होता है, ऐसे शनि की महादशा शुरू होती है। अब शनि की महादशा शुरू हो गई है तो कहने का मतलब है कि उस व्यक्ति का ये वाला जो भाव है वो एक्टिव हो गया है। ये वाले ग्रह कंपैरेटिवली दूसरे ग्रहों से बहुत एक्टिव हैं। अब ये जहां पर दृष्टि डाल रहे हैं, जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, जैसे शनि की एक दो तीसरी दृष्टि है, सातवीं दृष्टि है और दसवीं दृष्टि है, तो जो दृष्टियां डाल रहे हैं उन पे भी उसको इंपैक्ट कर रहे हैं, पॉजिटिव वे में या नेगेटिव वे में, दोनों वे में, पर डिपेंड करता है कि अभी ये वाला भाव सबसे ज्यादा एक्टिव है इस समय। तो महादशाओं का ऐसा ही है। अब महादशा में भी बहुत सारी होती है। महादशा होती है सबसे पहले महादशा, फिर आती है अंतरदशा, अंतरदशा, फिर आता है प्रत्यंतर, फिर सूक्ष्म अंतर, फिर अणु अंतर। इनका असर रहता है कि इसका 100% होगा, इसका 75-60% होगा, इसका 40-30% होगा, इसका 25 से 20 15% होगा, इसका 10 से 5% होगा। ऐसे डिपेंड करता है कि वो, अब जैसे मान लीजिए शनि की महादशा में मान लीजिए शुक्र की अंतर्दशा आ गई है, अब शुक्र कुंडली में इस भाव में बैठे हैं, तो कहने का मतलब कि ऐसे व्यक्तियों के तन भाव का और सुख भाव का जो एक्टिवनेस है वो हो गई है। तो बेसिकली इसको ऐसे समझा जाता है। अब अपन समझते हैं कुंडली देखना कैसे। मैं एक कुंडली बना लेता हूं और उसको अपन टैली करते हैं बेसिक तरीके से। आप धीरे धीरे जिससे पूरी चीजें समझ जाओगे कुंडलियों को प्रॉपरली देखना कैसे। देखिए यहाँ पे मैंने एक कुंडली ले ली है जो मीन लग्न की कुंडली है तो सिंपल सा यहाँ पर बारह है तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, और यहाँ पर मैंने ग्रह भी बैठा दिए हैं अपने हिसाब कि कौन सा ग्रह कहाँ पर बैठा है। अब अपन बेसिकली कुंडली समझेंगे कि कुंडली देखना कैसे है। तो सबसे पहले हमें पहला देखना है कि पहले भाव में अंक कौन सा लिखा है। तो पहले भाव में बारह अंक लिखा है, तो बार बारहवीं राशि कौन सी है? मीन राशि। तो इस व्यक्ति की लग्न कौन सी हो गई? मीन, जिसके स्वामी है गुरु। ठीक है, अब अपन को निकालना है राशि कौन सी है। तो राशि निकालने के लिए सिंपल सा फंडा बताते हैं कि चंद्र जहाँ पर बैठे हो वहाँ पर जो भी अंक लिखा हो वो व्यक्ति की राशि होगी। तो यहाँ पर चंद्र पंचम भाव में, सॉरी कट it, यहाँ पर चंद्र छठवें भाव में पांचवी राशि में बैठे, पांचवी राशि है सिंह राशि, तो इस व्यक्ति की राशि हो गई सिंह और स्वामी हो गए सूर्य। अपन को लग्न मिल, मिल गई है, अपन को राशि मिल गई है। अब अपन कुंडली का बेसिक विश्लेषण करेंगे। तो देखिए लग्न का स्वामी, लग्न के स्वामी कौन है? बारहवीं राशि के, बारहवीं राशि मीन राशि जिनके स्वामी हैं गुरु। लग्न के स्वामी कुंडली में अष्टम भाव में बैठ गए, अष्टम भाव है रोगों का, यहाँ पर गुरु बैठ गए हैं। तो यहाँ पर यदि गुरु बैठ जाए तो बेसिकली ऐसे व्यक्तियों को कहीं ना कहीं रोग से संबंधित समस्या देखने को मिलती है, क्योंकि शरीर का स्वामी रोग भाव में बैठ गया है तो रोग से संबंधित समस्या देखने को मिलेगी। अब जैसे यहाँ पर राहु बैठे हैं तो राहु भाग्य भाव में बैठे हैं। भाग्य भाव में यदि राहु बैठे हो तो व्यक्ति को के भाग्य को तो ठीक करते हैं, भाग्य तो अच्छा करते हैं, मजबूत करते हैं, ऐसे व्यक्तियों को फाइनेंशियली व्यवस्थाएँ भी करवाएँगे। पर यहाँ पर राहु क्या करेंगे, कहीं ना कहीं व्यक्ति को जो उनके भाग्य का था, मतलब जो लिखा हुआ था, वो उतना नहीं देंगे। कहने का मतलब कि जिन्होंने पिछले जन्म में जो भी अच्छे कर्म किए होंगे उसका फल इस जन्म में नहीं देंगे यदि राहु भाग्य भाव में बैठ जाएँ तो। अब यदि अपन देखें एक चीज और देखिए, मंगल, मंगल बैठे हैं इस वाले भाव में, आठवें वाले भाव में, और मंगल की दृष्टि देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात, मंगल पहली राशि में दृष्टि कर रहे हैं। अब दृष्टि कर रहे हैं तो मंगल की पहली राशि कौन सी, पहली राशि कौन सी है? वृश्चिक, और स्वामी है मंगल। तो कहने का मतलब कि मंगल अपने ही घर में दृष्टि डाल रहे हैं, और ये वाला भाव कहलाता है धन भाव। मतलब मंगल भले ही यहाँ पर अष्टम भाव में बैठे हैं, ऐसी कुंडली मांगलिक हो गई है, अष्टम भाव में बैठकर व्यक्ति की दृष्टि डाल रहे हैं धन भाव में, तो ऐसे व्यक्तियों को धन की व्यवस्था होती रहेगी। अब देखिए मंगल कैसे समझे कि अपन कुंडली मांगलिक है, क्योंकि ये मंगल पे से निकल आया है, इसलिए मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये कुंडली में मंगल पहले भाव में बैठ जाए, मैं अच्छे से समझाता हूँ, तो ये बेसिक है। अब चूँकि मंगल से बात निकली तो मैं आपको ये समझाता हूँ कि कुंडली में मांगलिक देखते कैसे हैं, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आजकल बहुत चलन में भी है। तो सिंपल सा है, अंक कोई भी लिखा हो, डिजिट कोई भी लिखा हो, सबसे पहले देखना है कि मंगल कौन से भाव में बैठे हैं। यदि मंगल पहले, चतुर्थ, सप्तम, अष्टम और द्वादश भाव में मंगल बैठ जाएं तो ऐसी कुंडलियां मांगलिक कुंडली हो जाती हैं। मैंने ये छोटे-छोटे वीडियो में समझाया, आप चाहो तो मेरे शॉर्ट्स पे देख सकते हो, आप चाहो तो मेरे सिंगल वीडियोस पे भी प्रॉपरली मैंने ब्रीफ किया, अच्छे से समझाया, वहाँ पर भी देख सकते हो। पर मेरा कॉन्सेप्ट है कि लोग कम वीडियो से जल्दी सीख जाएं, इसलिए मैं ये सब समझा रहा हूँ। यहाँ पर मंगल बैठ जाए तो कुंडली मांगलिक हो जाती है। अब मांगलिक के अलावा कुंडली में जो दोष है वो भी अपन को कैसे देखना है, तो देखिए यदि सूर्य के साथ राहु बैठ जाए तो इसे पितृदोष कहते हैं। सूर्य के साथ राहु बैठ जाए तो कहीं भी किसी भी भाव में तो इसे तो इसे पितृदोष कहते हैं। वहीं पर चंद्र के साथ केतु बैठ जाए तो इसे हम पितृदोष कहते हैं। राहु का संबंध पंचम या नवम से हो जाए तो भी अपन इसे पितृदोष ही कहेंगे। आप श्री कृष्ण जी की यदि कुंडली निकालेंगे तो उनकी कुंडली में दो चीजें बहुत कॉमन है जो मैं आपको समझा देता हूं, मुझे थोड़ा सा याद है इसलिए मैं। उनके लग्न में यहां पर चंद्र और केतु बैठे हैं और प-, या इस वाले भाव में सूर्य बैठे हैं। और जहां तक मुझे याद है उनकी कुंडली यहां पर पांच है तो चार तीन दो वृष लग्न की कुंडली है। ये आप इससे भी समझ जाएंगे। तो देखिए मैंने आपको बताया था चंद्र और केतु बैठ जाएं तो बेसिकली पितृदोष लग जाता है। तो पितृदोष मतलब कोई ना कोई पिछले जन्म में ऐसा दोष जो इस जन्म में आपको उसका पे बैक करना है, उसको सुधारना है। तो श्री कृष्ण की कुंडली के लग्न भाव में ही पितृदोष देखने को मिलता है। वहीं पर सूर्य का संबंध यदि सूर्य का संबंध यदि चतुर्थ भाव से हो जाए और सूर्य की दृष्टि पिता के घर में आ जाए, ये पिता का घर कहलाता है, इस पर यदि सूर्य की दृष्टि आ जाए तो ऐसे व्यक्ति अपने पिता से माता से दूर रहते हैं। तो आपने श्री कृष्ण को देखा होगा, उनका जीवन देखा होगा कि वो कहीं ना कहीं अपने माता पिता से दूर ही रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनकी कुंडली में सूर्य का जो संबंध है वो पिता भाव से आ गया है, दृष्टि आ गई है। तो बेसिकली और दूसरी चीज, ये घर जो है ये बारह हो गया, ये ग्यारह हो गया, तो ये घर शनि का भी घर है। तो शनि के घर में मतलब सूर्य के जो पुत्र हैं शनि, उन पर उनका संबंध कैसा है, शत्रुता का संबंध, उनकी दृष्टि आ गई इस वाले भाव पर, तो कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में माता पिता से इंपैक्ट आ गया। इंपैक्ट कैसा कि वो दूर रहे, उनका उनको उतना प्यार नहीं मिला जितना मिलना चाहिए था। तो बेसिकली ये छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट हैं। पर मुझे इस बात पे एक चीज का ध्यान आया कि मैं पूरा कंप्लीट वीडियो, इसके बाद जो वीडियो आने वाला है वो मैं श्री कृष्ण की कुंडली पे बनाऊंगा, और आपको भी इसलिए समझ में आएगा क्योंकि कहीं ना कहीं वो हमारे आराध्य है, हमारे भगवान है, तो आपको उनके जीवन से संबंधित जो घटनाएं हैं वो आप कुंडली से कोरिलेट कर पाएंगे। ऐसे ही कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा कुंडलियां बना सकूं ताकि आपको क्लैरिटी हो सके कि कौन सा ग्रह कैसा फल देगा, और कुछ आपको एक्सेप्शन केस भी मिलेंगे कि अरे यार भाई यहाँ पर तो केतु बैठे हैं या राहु बैठे हैं और वो अच्छा फल दे रहे हैं, व्यक्ति की को राजयोग दे रहे हैं। जैसे एक और उदाहरण लेता हूं मैं, जैसे अमिताभ बच्चन, मैं एक समझाने के लिए दे रहा, बता रहा हूं। अमिताभ बच्चन की मुझे जहां तक याद तीन ग्रह इस वाले भाव में बैठे हैं।
कुंडली के अष्टम भाव में मैक्सिमम दो या दो से अधिक ग्रह हो जाए ना, तो ऐसे व्यक्तियों को है ना कहीं ना कहीं देखा है कि एक असाध्य रोग देखने को मिलता है, या रोगों से जीवन में कष्ट देखने को मिलता है, क्योंकि एक कष्ट भाव है, वहां पर तीन ग्रह बैठ गए, बैठ गए हैं। अब तीनों ग्रह में कोई की महा, किसी की महादशा जाएगी, किसी की अंतर्दशा जाएगी, किसी का प्रत्यंतर जाएगा, तो वो कहीं ना कहीं ये वाला भाव एक्टिव दिखेगा और असाध्य रोग का भाव एक्टिव दिखेगा। ऊपर से तीन ग्रह भी बैठ गए हैं। अब अमिताभ बच्चन के भी इस भाव में तीन ग्रह बैठे हैं, तो वो तीन ग्रह क्या कर रहे हैं, अमिताभ बच्चन के जीवन में रोग उत्पन्न कर रहे हैं। अब मुझे कुंडली तो याद नहीं है, बस मुझे ये याद है। तो जैसे उनको आपने देखा होगा कुंडली में, मुझे जितना याद है उनको टीबी हुआ, लिवर की उनको प्रॉब्लम हुई, एक्सीडेंट हुआ। अब ये भाव दुर्घटना का भी है तो एक्सीडेंट भी हुआ। तो कहीं ना कहीं जीवन में शरीर से संबंधित उनको कष्ट मिला है, क्योंकि उनके जो अष्टम भाव है, कष्ट भाव है, दुख भाव है, उसमें लगभग तीन या तीन से अधिक ग्रहों का संबंध हो गया, जितना मुझे याद है। तो मैं ऐसे वीडियो बनाता रहूंगा जिससे आप कुंडली में कोरिलेट कर सकें और समझ सकें कि कैसा ग्रहों का फल रहता है और ग्रह किस तरीके से जीवन पर असर डालते हैं। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया करके प्लीज शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। और यदि कुछ भी मेरी तरफ से आपको डाउट्स लगे तो उनको आप मैसेज के थ्रू, कमेंट के थ्रू मुझे बता सकते हैं। साथ ही यदि आपके कोई भी क्वेश्चंस, कोई भी क्वेरीज हो तो भी मुझे आप मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।